साइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम MEDIA और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले एक्सक्लूसिव खबरें।
तो महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में गिनती के दिन बचे हैं। दोनों ही गठबंधन में सीट शेयरिंग की रस्साकसी चल रही है। महायुति हो या अघाड़ी, दोनों में ही सीट बंटवारे को लेकर जंग खत्म होने का नाम नहीं ले रही। मगर इसी बीच उद्धव ठाकरे बड़ी मुश्किल में फंसते नजर आ रहे हैं और ये मुश्किल इतनी बड़ी है कि उद्धव ठाकरे को जेल भी हो सकती है। जी हाँ, एक शुगर मिल की परियोजनाओं के चक्कर में उद्धव ठाकरे कानूनी पचड़े में फंस गए हैं, जिससे बचना उद्धव के लिए मुमकिन ही नहीं है। उद्धव के साथ संजय राउत का नाम भी इसमें शामिल किया जा रहा है। तो क्या है पूरा मामला, आप भी देखिए और बताइए कि क्या वाकई में उद्धव और राउत को जेल भी जाना पड़ सकता है। कमेंट करें और वीडियो को भी शेयर करें। तो महाराष्ट्र में इस वक्त संत एकनाथ सहकारी चीनी फैक्ट्री का नाम बड़ा सुर्खियों में है और इसकी असल वजह है उद्धव ठाकरे। उद्धव ठाकरे बहुत जल्द इस शुगर मिल का उद्घाटन करने जा रहे हैं और सूत्रों की माने तो उद्धव का शेयर भी इस मिल में शामिल परियोजनाओं में हो सकता है। मगर इस शुगर मिल के काले कारनामे मिल के ही पूर्व चेयरमैन ने जग जाहिर कर दिए, जिसके बाद तो कानूनी प्रोसेस भी शुरू हो चुकी है और केस में फंसने के साथ ही जेल जाने की नौबत उद्धव ठाकरे के सामने आ सकती है। तो संत एकनाथ सहकारी चीनी फैक्ट्री के अध्यक्ष सचिन घायल ने शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे को आसानी से गुमराह कर रखा है और पार्टी प्रवेश कार्यक्रम ले रही है। ये आरोप फैक्ट्री के पूर्व चेयरमैन तुषार पाटिल सिसोदे ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में लगाए हैं। दिलचस्प बात यह है कि जहां संत एकनाथ फैक्ट्री पर करोड़ों रुपए का कर्ज है, वहीं चेयरमैन सचिन घायल आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए संत एकनाथ शुगर फैक्ट्री परिसर में करोड़ों रुपए की विभिन्न परियोजनाओं का शिलान्यास कर रहे हैं और इसमें उद्धव ठाकरे भी शामिल हैं। तुषार पाटिल का कहना है कि ये पूरी तरह गलत है, जनता को गुमराह करने वाला है, साथ ही साथ कानून का भी मजाक है। पाटिल की माने तो इस मिल से जुड़ी परियोजनाओं का भूमि पूजन समारोह उद्धव ठाकरे द्वारा किया जाएगा, जबकि इनमें से किसी भी प्रोजेक्ट को सरकारी स्तर पर अनुमति नहीं मिली है। साधारण एनओसी भी इस प्रोजेक्ट के लिए नहीं ली गई है। पाटिल ने आरोप लगाया है कि चेयरमैन सचिन घायल भूमि पूजन कर फैक्ट्री के सदस्यों और ताल्लुक लोगों को उल्लू बना रहे हैं। सिर्फ ये सारा खेल विधानसभा चुनाव के लिए हो रहा है और इसमें सरकार और कानून दोनों का मजाक उड़ाया जा रहा है। पूर्व चेयरमैन पाटिल ने कहा कि एक तरफ तो आप लगातार कह रहे हैं कि बीजेपी पार्टी की योजनाएं फर्जी है और आप खुद शुगर मिल के नए प्रोजेक्ट को फर्जी तौर पर सरकारी बता रहे हैं, क्या ये सही है? पाटिल ने कहा कि उद्धव ठाकरे और संजय राउत को ये सब शोभा नहीं देता। वो कानून के जानकार हैं और सरकारी चीजों को भी अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन फिर भी वो बिना किसी सरकारी एनओसी के इस परियोजना को उद्घाटन करने की तैयारी में जुटे हैं, जोरों शोरों से प्रचार कर रहे हैं, जो कि पूरी तरह गलत है।
पाटिल ने कहा कि लोग समझदार हैं, हमें देखना चाहिए कि कहां पानी उबल रहा है। हम उनके प्रोजेक्ट के खिलाफ हैं। साथ ही हमारी कोशिश है कि इस मामले को अब कानून के सामने लेकर आया जाए, प्रॉपर केस दर्ज करवाया जाए और पुलिस को जांच भी करनी चाहिए। आखिर अरबों का ये खेल बिना सरकारी एनओसी के कैसे चल रहा है और इसमें जिन बड़े नेताओं का इन्वॉल्वमेंट है उन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए ताकि बिना सरकारी एनओसी के इस तरह के फर्जीवाड़े को रोका जा सके और जो जिम्मेदार है उन्हें जेल की सलाखों के पीछे डाला जा सके। हालांकि अभी तक इस मामले में पुख्ता सबूत नहीं है, न ही आधिकारिक या कानूनी तौर पर ऐसे आरोप उद्धव ठाकरे पर लगे हैं। मगर तुषार पाटिल ने साफ तौर पर जांच की बात कही है और दावा किया है कि अगर जांच हुई तो बहुत बड़ा स्कैम सामने आएगा। तो आपको क्या लगता है, क्या तुषार पाटिल के आरोप सही है? क्या वाकई में उद्धव ठाकरे और इस पूरी परियोजनाओं के खिलाफ जांच होनी चाहिए? आप भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें और वीडियो को भी शेयर करें। तो शिवसेना यूबीटी अब भारत के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की निष्पक्षता पर सवाल उठा रही है। पार्टी के वरिष्ठ नेता संजय राउत ने सीजेआई को शिवसेना से जुड़े मामलों से अलग होने की नसीहत तक दे डाली। राउत ने सवाल ऐसे समय पर उठाए हैं जब एक दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीजेआई के घर पर पहुंचे थे और गणेश पूजा में शामिल हुए थे। इसके अलावा कई वकीलों ने भी इस मीटिंग पर सवाल उठाए, जबकि बीजेपी इसे सिर्फ पूजा में शामिल होना करार दे रही है। खुद पीएम मोदी ने इससे जुड़ी एक तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की थी। उन्होंने लिखा, सीजेआई न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ जी के आवास पर गणेश पूजा में शामिल हुआ। भगवान श्री गणेश हम सभी को सुख समृद्धि और अद्भुत स्वास्थ्य प्रदान करें। अब इस तस्वीर के सामने आने के बाद राउत ने पीएम मोदी के सीजेआई के घर जाने पर कई तरह के सवाल उठा दिए। समाचार एजेंसी एएनआई के मुताबिक राउत ने कहा, देखिए ये गणपति जी का त्योहार है, प्रधानमंत्री अब तक कितने लोगों के घर गए हैं मुझे जानकारी नहीं है। दिल्ली में कई स्थानों पर गणेश त्योहार मनाया जाता है, लेकिन प्रधानमंत्री मुख्य न्यायाधीश के घर गए और प्रधानमंत्री ने मुख्य न्यायाधीश के साथ मिलकर आरती की, जो कि अपने आप में बेहद अजीब है। राउत ने आगे कहा, भगवान के बारे में हमें इतना पता है कि अगर संविधान के रक्षक इस तरह के राजनेताओं से मिलेंगे तो लोगों को शक होगा ही, लोगों का शक गलत नहीं है। राउत ने आगे कहा, देश के मुख्य न्यायाधीश को इस तरह प्रधानमंत्री के साथ ऐसे करीब होकर बात नहीं करनी चाहिए। राउत ने कहा, पिछले तीन सालों से एक के बाद एक तारीखें दी जा रही है, एक अवैध सरकार चल रही है। एकनाथ शिंदे बनाम उद्धव ठाकरे का ये केस सीजेआई चंद्रचूड़ के पास ही है और इस तरह वो मोदी के साथ करीबी दिखा रहे हैं, जो कि अपने आप में गलत है। राउत ने आगे कहा, सीजेआई चंद्रचूड़ को महाराष्ट्र सरकार से जुड़े केस से हट जाना चाहिए। राउत ने कहा, मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी परंपरा है कि ऐसे मामलों में अगर जज और पार्टी का कोई संबंध होता है तो वो खुद को केस से अलग कर लेते हैं। अब मुझे लगता है कि चंद्रचूड़ साहब को खुद को इससे अलग कर लेना चाहिए। संजय राउत के अलावा शिवसेना यूबीटी की प्रवक्ता प्रियंका चतुर्वेदी ने भी इस मुलाकात पर सवाल उठाए। चतुर्वेदी ने कहा, ठीक है, त्योहार के बाद उम्मीद है कि सीजेआई महाराष्ट्र पर सुनवाई और महाराष्ट्र में संविधान के अनुच्छेद 10 के उल्लंघन पर सुनवाई को ठीक तरह से करेंगे। अरे लेकिन चुनाव तो बस आ ही गए, ये अगले दिन के लिए स्थगित की जा सकती थी, लेकिन इस तरह से मिलकर उन्होंने साबित कर दिया कि उनके दिल और दिमाग में क्या है।
सिर्फ राजनेताओं ने नहीं बल्कि जाने माने वकीलों ने भी इस मुलाकात पर सवाल उठाए हैं। एडवोकेट प्रशांत भूषण ने भी पीएम मोदी के सीजेआई के आवास पर जाने पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा, हैरानी है कि सीजेआई चंद्रचूड़ ने निजी मुलाकात के लिए मोदी को उनके घर आने दिया। इससे न्यायपालिका के लिए बुरे संकेत मिलते हैं। न्यायपालिका जिस पर कार्यपालिका से नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी है और ये सुनिश्चित करती है कि सरकार संविधान के दायरे में रहकर काम करे, लेकिन यहाँ तो सरकार और संविधान की निजी मुलाकात चल रही है जो कि न्यायपालिका के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। प्रशांत भूषण के अलावा एडवोकेट इंदिरा जयसिंह ने भी इस मुलाकात पर सवाल उठाए। इंदिरा जयसिंह ने सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल को टैग कर एससीबीए से इस मुलाकात की सार्वजनिक रूप से निंदा करने की मांग की। उन्होंने कहा कि इसके चलते सीजेआई की स्वतंत्रता पर से भरोसा उठ जाएगा। हालाँकि बीजेपी इसे पूरी तरह सिर्फ़ गणेश पूजा करार दे रही है। बीजेपी प्रवक्ता शहजादा पूनावाला ने कहा कि गणेश पूजा में शामिल होना कोई अपराध नहीं है। शुभ समारोह, शादी और कार्यक्रम में कई मौकों पर न्यायपालिका और राजनेता मंच साझा करते हैं और इसी तरह मोदी ने अगर सीजेआई के घर जाकर गणेश पूजा की है तो इसमें गलत क्या है। अब कुल मिलाकर मोदी की सीजेआई के घर जाकर गणेश पूजा करना राजनेताओं के निशाने पर तो आ ही गया है, साथ ही साथ वकालत से जुड़े सीनियर एडवोकेट भी इस पर सवाल उठा रहे हैं। तो आपको क्या लगता है कि वाकई में प्रधानमंत्री का इस तरह से सीजेआई के घर जाना, उनके निजी आवास पर जाना, निजी मुलाकात करना, गणेश पूजा में शामिल होना क्या वाकई में गलत है? आपकी क्या राय है? आप भी कमेंट बॉक्स में जरूर दें और वीडियो को भी शेयर करें।